उत्राखंड के उत्तरकाशी में पिछले 102 घंटे से 40 मजदूर अंदर फसे हुए है हादसा 12 नवेंबर की सुबा चार बजे एक निर्मान दीन टेनल धसने से हुआ था मजदूरों को बचाने के ने पिछले पास दिनों से कई प्रयास किये गए है आपको बता दे कि रेस्क्यू टीम ने 14 नवेंबर को स्टील पाइप के जरिये मजदूरों को निकालने की प्रोसेस शुरू की थी इसके लिए ओगर ड्रिलिंग मशीन और हाइडरो लीक जैक की मदद से 35 इंच के डायमीटर का स्टील पाइप टेनल के अंदर डालने की कोशिश की गई है हाला कि इसमें सफलता नहीं मिली इसके बाद 15 नवेंबर को सेना की मदद से हरकुलेस भिमान से दिल्ली से हैवी ओगर मशीन मंगाई गई तो वही गुरुवार को अमेरिकन ओगर्स मशीन को इंस्टॉल कर रेस्क्यू शुरू किया गया NHI DCL के डायरेक्टर आशुमनीश खलखो ने बताया कि 25 टन की हैवी ड्रिलिंग मशीन प्रती घंटे 5 से 6 मीटर तक ड्रिल करती है तो वही मलवे को पुरी तरह से ड्रिल करने के लिए 10 से 12 घंटे लग सकते है बने रहे प्रदेश टुडे वीडियो न्यूस के साथ धन्यवाद